नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj rai. आज हम बात करेंगे औषधीय वृक्ष सिरिस का। इसका वैज्ञानिक नाम है albizialebbeck, जिसका फैमिली है मिमोसेसी। अंग्रेजी में siris Tree, संस्कृत में सिरीस, भंडिल, सुखपुष्प, सुखप्रिय, हिंदी में सिरिस, सरस, गुजराती में काकियो, सरस, सरसडो, मराठी में सेवगा, सेगटा, पंजाबी में शरीह, शरी, सरस आदि नामों से जाना जाता है। समस्त भारतवर्ष में 8000 फुट की ऊंचाई तक सिरिस के जंगली और लगाए हुए वृक्ष पाए जाते हैं। इसकी लाल, श्वेत और कृष्ण कई जातियां मिलती हैं। कुछ वृक्ष छोटे और कुछ बहुत ऊंचे होते हैं। यह पर्णपाती और छायादार वृक्ष हैं। इसकी फलियों और पुष्पों में भेद होने से यह काला, पीला, श्वेत कई प्रकार का होता है। इसका वृक्ष मध्यम आकार का तथा शाखाएं चहुं ओर फैली हुई, कांड त्वक भूरे रंग की, खुरदरी खुरदरी विदीर्ण, बाह्य स्तर लंबे लंबे चप्पड़ों से युक्त होता है। अंतरछाल रक्त यानी लाल, कड़ी एवं खुरदरी, केंद्र में सफेद रंग की होती है। पत्र द्विधा पक्षवत, इमली के पत्तों जैसे परंतु उनसे कुछ बड़े। पुष्प आवरंत तथा पीताभ श्वेत चंवर जैसे सुगंधित, सिम्बी चार से बारह इंच लंबी, चपटी, पतली, इसमें छः से बाईस तक बीज होते हैं। वर्षा काल में पुष्प और शरद काल में फल लगते हैं जो काफी समय तक पेड़ों पर लगे रहते हैं। रासायनिक संगठन है। इसकी छाल में सैपोनिन, टैनिन एवं राली तत्व पाए जाते हैं। इसके गुणधर्म हैं सिरस त्रिदोष शामक है, वेदना स्थापन है, वरण्य व्रण को भरने वाला है, विषघ्न विष को दूर करने वाला है, शिरोविरेचन सिर दर्द में तथा चक्षुष यानी नेत्रों के लिए बहुत ही लाभकारी है। यह स्तंभन विसर्पघ्न, कासघ्न कास के लिए वृक्ष है, कुष्ठघ्न है और विषघ्न है। यह प्रमेह, पांडु रोगनाशक, कफ और मेद का शोधक है। इसके कई फायदे हैं। तो नेत्र विकार में इसके पत्तों के रस का अंजन करने से नेत्र पीड़ा मिटती है।
रतौंधी के अंदर इसके पत्तों का काढ़ा पिलाने से और इसके स्वरस का अंजन करने से बहुत लाभ होता है। इसके पत्तों के रस में कपड़ा भिगोकर सुखा लें, तीन बार भिगोएं और सुखाएं। फिर इस कपड़े की बत्ती बनाकर चमेली के तेल में जलाकर काजल बना लें। इस काजल का प्रयोग से नेत्र की ज्योति बढ़ती है। यदि कान में दर्द है तो सिरस के पत्ते और आम के पत्तों के रस को गुनगुना कर कान में टपकाने से कर्ण की पीड़ा मिट जाती है। यदि दांतों की समस्या है, सिरस मूल यानी इसकी जड़ का क्वाथ या कुल्ला करने से तथा मूलत्व चूर्ण से मंजन करने से यानी इसकी जड़ के चूर्ण से मंजन करने से पके हुए मसूड़ों का रोग मिट जाता है और दांत मजबूत होते हैं। सिरस के गोंद और काली मिर्च को पीसकर मंजन करने से दंत की पीड़ा मिटती है। खांसी में पीले सिरस के पत्तों को घी में भूनकर दिन में तीन बार देने से खांसी मिट जाती है। यदि अतिसार है, इसके बीजों के चूर्ण की फंकी दिन में तीन बार देने से अतिसार मिट जाता है। जलोदर है, सिरस की छाल का क्वाथ पिलाने से जलोदर की सूजन उतर जाती है। अंडकोश की सूजन है यदि, इसके छाल को पीसकर लेप करने से अंडकोश की सूजन मिटती है। मूत्र विकार है, सिरस के 10 ग्राम पत्तों को घोंटकर छानकर मिश्री मिलाकर प्रातः सायं पिलाने से मूत्रकृच्छ मिटता है। सिरस के बीजों के तेल को दूध की लस्सी में डालकर पीने से भी मूत्रकृच्छ मिट जाता है। यदि अर्श की समस्या है, बवा की बवासीर की समस्या है, 6 ग्राम सिरस के बीज और 3 ग्राम कलियारी की जड़ को पानी में पीसकर लेप करने से अर्श का नाश होता है। इसके तेल का लेप करने से अर्श मिट जाता है। कलियारी की जड़, दंती मूल और चीता यानी चित्रक समान भाग लेकर सबको एकत्र पीस लें। ये लेप अर्श का शीघ्र नाश करता है। चर्म रोग की यह बहुत ही उत्तम औषधि है। कृमि, कुष्ठ आदि चर्म रोग तथा दुष्ट व्रणों में सिरस का तेल लगाने से लाभ होता है। श्वेत सिरस की छाल का शीत निर्यास लोशन की तरह घाव, खुजली और दूसरे चर्म रोगों में उपयोग में लिया जाता है। इसके पत्तों की पुलटिस बनाकर फोड़े फुंसियों और सूजन के ऊपर बांधने से लाभ होता है। इसके पुष्प ठंडे हैं। गर्मी के फोड़े फुंसी और पित्त शोथ पर इनका लेप करते हैं। सिरस के बीज अर्बुद और गांठ को गलाने में लाजवाब हैं। सिरस की छाल के क्वाथ से धोते रहने से और पत्थरों की राख का मरहम लगाने से व्रण शुद्ध होकर भर जाते हैं।
इसके पत्तों की पुलटिस चाहे जैसी गांठ हो, उन पर आधा आधा घंटे बाद बदलकर बांधने से उनको ऊपर लाकर फोड़ देती है। विस्फोटक है। सिरस की छाल, तगर, जटामांसी, हल्दी और कमल समभाग ठंडे पानी में महीन पीसकर लेप करने से समस्त विस्फोटक नष्ट होते हैं। विष विकार में भी यह बहुत लाभकारी है। सिरस की छाल, मूल छाल, बीज और फूलों के चूर्ण को गौमूत्र के साथ दिन में तीन बार पिलाने से सब प्रकार के विष विकार में लाभ होता है। सिरस की जड़, छाल, पत्र, पुष्प और बीजों को गौमूत्र में पीसकर लेप करने से सब प्रकार के विष नष्ट होते हैं। मंडूक विष यानी मेंढक के विष में सिरस के बीजों को थूहर के दूध में पीसकर लेप करने से मंडूक के दंश का विष उतर जाता है। कीट दंश है, इसके पुष्पों को पीसकर विषैले जीवों के दंश पर लेप करने से लाभ होता है। शक्तिवर्धक भी है। इसकी छाल का चूर्ण एक से तीन ग्राम तक घी के साथ मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम खिलाने से उत्तम शक्तिवर्धक और रक्त शोधक वस्तु का काम करता है। वीर पुष्टि में इसके बीजों का दो ग्राम चूर्ण दुगनी शक्कर मिलाकर प्रतिदिन गर्म दूध के साथ प्रातः और सायं लेने से वीर्य बहुत गाढ़ा हो जाता है। विसर्प रोग है, इसकी छाल का महीन चूर्ण को सौ बार भिगोए हुए घी में मिलाकर लेप करने से विसर्प रोग मिटता है। कुष्ठ की समस्या है, कुष्ठ है जिनको सिरस के पत्ते पंद्रह ग्राम और काली मिर्च दो ग्राम दोनों को पीसकर चालीस दिन तक पीने से कुष्ठ मिट जाता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।